Hi friends, Rajesh here from Technobuzznet. तो जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि जो MIUI 12 का जो ग्लोबल वर्जन है वो काफ़ी सारे फ़ोन्स के लिए इस टाइम पे ऑलरेडी आ चुका है, जैसे Redmi K20 Pro, आपका Poco X2, बाकी Mi 10 की जो सीरीज़ है उनको देखने को मिल चुका है, Redmi K30 की सीरीज़ को देखने को मिल चुका है। और उसी तरीके से जो है कल इंडिया के अंदर जो है Redmi K20 के जो कुछ यूजर्स हैं उनको भी जो है ग्लोबल स्टेबल वर्जन जो है MIUI 12 का मिल चुका है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है MIUI 12 के अंदर कुछ ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं जिनको आप जो है uninstall नहीं कर पाते हैं और वो बैकग्राउंड पे आपके फ़ोन पे चलते रहते हैं और आपकी इंटरनल स्पेस को भी कवर करते हैं। तो उन एप्लीकेशंस को कैसे जो है आप uninstall कर सकते हैं बिना अपने फ़ोन को Root किए हुए। ना आपको फ़ोन को Root करना है, ना कोई कस्टम रिकवरी चाहिए, आप डायरेक्टली जो है अपने पीसी के थ्रू जो है उनको uninstall कर सकते हैं। तो आज का वीडियो उसी के ऊपर है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा कि आपके लाइक और सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए और ऐसे वीडियोस लाते रहें। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप इस टाइम पे देख पा रहे हैं हमारे पास Redmi K20 Pro है और इसके अंदर जो है हम ग्लोबल वर्जन जो यूज कर रहे हैं MIUI 12 का, ये इंडियन वर्जन नहीं है, ग्लोबल वर्जन है। इसके अंदर कुछ ऐसी एप्लीकेशंस आती हैं जैसे स्कैनर हो गया, ये सब एप्लीकेशंस हो गई जिनको आप uninstall नहीं कर पाते हैं। तो इनको आप कैसे uninstall करेंगे, यानी कि System Apps को आप कैसे रिमूव करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको कंप्यूटर चाहिए और कुछ फाइलें चाहिए। तो अभी जो है हम फ़ोन को छोड़ देते हैं, बट उससे पहले आपको फ़ोन के अंदर कुछ करना पड़ेगा। तो पहले आप सेटिंग्स पे जाइए, फ़ोन की सेटिंग्स में अबाउट फ़ोन पे जाइए, ये जो MIUI version है इसके ऊपर 7 से 8 बार आप टैप करेंगे और आपको आएगा यू आर ए डेवलपर. उसके बाद जो है आपने एडिशनल सेटिंग्स में जाना है, यहाँ आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस, इसमें डेवलपर ऑप्शंस को इनेबल कर देना है और थोड़ा नीचे आके आप जो यूएसबी डिबगिंग मोड है उसको भी इनेबल कर देंगे। उसके बाद जो है आपने अपने फ़ोन को जो है पीसी के साथ कनेक्ट कर देना है, पीसी या लैपटॉप जो भी आपके पास है आप उसके साथ उसको कनेक्ट कर देंगे। तो ये देखिए अब हम अपने फ़ोन को कनेक्ट कर देते हैं। जैसे ही आप कनेक्ट करेंगे उसके बाद जो है आपको कुछ सिंपल क्या करना है, आपको अपने फ़ोन को छोड़ देना है और अब पीसी के ऊपर चलना है। तो हम फ़ोन को यहाँ पे रख देते हैं और पीसी के ऊपर चलते हैं। पीसी के ऊपर तो सबसे पहले आपको जो ADB setup file है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इन सभी फाइलों का, इसको अपने पीसी पे इंस्टॉल कर लेना है। यस लिखते जाएंगे, यानी वाई आप टाइप करते रहेंगे, इसका मतलब यस होगा। और इन सभी ड्राइवर्स को जो है एक एक करके अपने पीसी या लैपटॉप में इंस्टॉल कर लेंगे, जिससे जो है आपके ADB driver जो है आपके पीसी के अंदर अपडेट हो जाएंगे और ये ऑटोमेटिकली जो है क्लोज हो जाएगी। उसके बाद चाहिए आपको Xiaomi ADB Fastboot Tool की JAVA file, यानी JAVA file है ये। और उसके बाद आपको जो है आपके पीसी के अंदर आपको JAVA को इंस्टॉल करना पड़ेगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, जहां से आप जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। जैसे Windows 64 इंस्टॉलर चाहिए आपको तो इसको कर ली, मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो एक्सी फाइल है इसको इंस्टॉल करें और अपने पीसी के अंदर एक बार इंस्टॉल करें, तभी ये फाइल जो है रन कर पाएगी।
उसके बाद सिंपली जो है आप इस फाइल को रन करेंगे, डबल क्लिक करेंगे, उसके बाद जो है ये फाइल जो है कुछ इस तरीके से ओपन होगी आपके पीसी के ऊपर और कुछ आपको ऐसा मैसेज आएगा, देखिए कोड नेम, आपके फ़ोन का कोड नेम लिखा आएगा, जैसे रेफर लिखा आया है यहाँ पे, दैट मीन्स कि हमारा फ़ोन जो है ऑलरेडी कनेक्टेड है। उसके बाद जो यहाँ पे अनइंस्टॉलर टैब के ऊपर आपको सारी की सारी एप्लीकेशंस यहाँ पे शो करेगा। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मी क्रेडिट हो गया, मी ड्रॉप हो गया, Mi file manager, Mi pay, Mi recycle, Mi share. मैं आपको रिकमेंड करूंगा उन एप्लीकेशंस को जो है uninstall ना करें जो कि सिस्टम यूज़ करता है, जैसे कि वॉलपेपर हो गया, वॉलपेपर यूज़ होते हैं, आप लोग उसको यूज़ करते हैं तो उनको uninstall ना करें। उसी तरीके से कुछ और एप्लीकेशन भी होती हैं, जैसे वेदर एप्लीकेशन होगी, उनको भी आप uninstall ना करें। तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं जो स्कैनर एप्लीकेशन है उसको uninstall करने की। इसके अंदर ये देखिए स्कैनर की एप्लीकेशन ये रही और हमारे फ़ोन के अंदर यहाँ पे आपको स्कैनर की एप्लीकेशन देखने को मिल रही है। तो uninstall पे क्लिक करते हैं और येस कर देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैसेज आया ऐप स्कैनर सक्सेस हो गया है और देखिए जो स्कैनर की एप्लीकेशन थी वो यहाँ से डिलीट हो गई है। उसी तरीके से अगर आपको लगता है कि आपके फ़ोन के अंदर कुछ और एप्लीकेशन भी है जिनको आप डिलीट करना चाहते हैं, मैं आपको फ़ोन पे दिखाता हूँ। एक एप्लीकेशन आती है आपके फ़ोन के अंदर, ये देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आप ये सर्विस एंड फीडबैक, इसको भी uninstall करते हैं। ये देखिए इसको uninstall यस करते हैं और ये भी सक्सेस हो गई और ये देखिए ये भी यहाँ से डिलीट हो गई है। उसी तरीके से कुछ और एप्लीकेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे आपको यहाँ पे आप काफ़ी सारी एप्लीकेशन दिख रही है, ये मी क्रेडिट और मी पे, आप इनको भी uninstall कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। ये देखिए हम मी पे को सिलेक्ट करते हैं यहाँ से और मी क्रेडिट दोनों को एक साथ और uninstall कर देते हैं, यस। तो ये देखिए ये दोनों एप्लीकेशन भी इंस्टॉल हो गई हैं और हमारे फ़ोन के जो ऐप ड्रॉअर में से वो रिमूव हो गई हैं। तो इस तरीके से जो है आप इन एप्लीकेशंस को, System Apps को uninstall कर सकते हैं। कुछ एप्लीकेशन जो है uninstall नहीं होंगी, जैसे Mi browser, Mi file manager, इनको आप uninstall करने की कोशिश करेंगे तो वो मना कर देगा, क्योंकि ये सिस्टम के साथ अटैच यानी सिस्टम के साथ इनका कोई ना कोई लिंक है, तो वो एप्लीकेशन जो है आपके फ़ोन के अंदर से uninstall नहीं होंगी। हाँ, अगर आप गूगल की कोई एप्लीकेशन uninstall करना चाहते हैं जैसे गूगल डिओ, तो आप उसको भी uninstall कर सकते हैं। ये देखिए उसको भी हमने किया, वो भी uninstall हो गई। इस तरीके से जो है काफ़ी सारी एप्लीकेशन को जो है आप यहाँ से ईजिली uninstall कर सकते हैं। अगर इन केस आपको लगता है कभी कि आपको इन सभी एप्लीकेशंस को वापस फिर से लेके आना है, तो या तो आप इनको फिर से डाउनलोड कर लीजिए गेट ऐप्स में जाके, या फिर सेटिंग्स में जाके आप अपने फ़ोन को जो है फैक्ट्री रीसेट करेंगे, उसके बाद जो है ये फिर से एप्लीकेशन जो है आपके फ़ोन के अंदर वापस आपको देखने को मिल जाएंगी। तो इस तरीके से जो है आप MIUI 12 को जो डीब्लॉक कर सकते हैं, यानी कि उसके अंदर System Apps जो हैं उनको बिना Root किए हो हुए और बिना किसी रिकवरी के यूज़ किए हुए अपने फ़ोन से uninstall कर सकते हैं। ये किसी भी फ़ोन पे काम करेगा, चाहे Xiaomi का MIUI 12 फ़ोन हो, चाहे MIUI 11 हो, चाहे MIUI 10 हो। सभी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, जहां से आप इनको डाउनलोड करके अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सपोर्ट जरूर कीजिएगा, like, comment, share and subscribe करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.